नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Patna police ने एक फर्जी दारोगा को गिरफ्तार किया है। जी हां, दरअसल पटना के सिविल कोर्ट में एक शख्स पुलिस के कपड़ों में घूम रहा था और वो खुद को बेगूसराय टाउन थाना का दरोगा बता रहा था। इसी दौरान उसने सिविल कोर्ट के भीतर सुरक्षा व्यवस्था को तोड़ने की कोशिश की, सुरक्षा गाइडलाइंस को तोड़ने की कोशिश की, जिसके बाद पुलिस को उस पर शक हुआ और पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद जब पूछताछ हुई तो उस शख्स की पूरी पोल खुल गई। दरअसल खुद को और बेगूसराय टाउन थाना का दरोगा बताने वाला ये शख्स विपिन कुमार पूरी तरीके से फर्जी पाया गया। ये कोर्ट में अपने भाई से मिलने गया था, जो कि इस वक्त पॉस्को एक्ट के तहत जेल में बंद है। इसी दौरान उसने कोर्ट के भीतर सुरक्षा गाइडलाइंस को तोड़ने की कोशिश की, जिसके बाद वहां की पुलिस ने आपत्ति जताई तो ये उल्टा उन पर ही धौंस जमाने लगा। इसके बाद पुलिस को शक हुआ तो पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और फिर हिरासत में ले लिया। सिविल कोर्ट की पुलिस ने आरोपित को पकड़कर पीरबहोर थाना की पुलिस को सौंप दिया है, जहां से जांच पड़ताल की जा रही है। पकड़ा गया आरोपित विपिन कुमार खगड़िया के सैदपुर मानसी का रहने वाला है। वो पटना सिविल कोर्ट में खाकी टी शर्ट और फोर्स वाली पैंट पहनकर आया था। बताया जा रहा है कि उसका भाई पॉस्को एक्ट में गर्दनी बाग थाना से जेल गया है। वो उससे मिलने के लिए नकली दारोगा बन गया था। कोर्ट में वो खुद को बेगूसराय के टाउन थाना का दरोगा बताकर सुरक्षा को तोड़ रहा था। इस पर कोर्ट में तैनात सुरक्षा जवानों को शक हुआ और उन्होंने पूछताछ करनी शुरू कर दी। पूछताछ में जो जानकारी मिली उसे सुनकर कोर्ट की सुरक्षा में लगी पुलिस फोर्स भी सन्न रह गई। पुलिस ने इसकी सूचना संबंधित थाना पीरबहोर को दे दी है। पीरबहोर थाना की पुलिस ने जब पूछताछ की तो बड़ा खुलासा हुआ। आपको बता दें कि आरोपित विपिन कुमार पहले भी कई बार जेल जा चुका है। इसे धोखाधड़ी के केस में कई बार गिरफ्तार किया जा चुका है। इस बार जब पुलिस को इस पर शक हुआ तो इसे गिरफ्तार किया गया और ये फर्जी दरोगा के रूप में पाया गया। आपको बता दें कि पुलिस ने ये जानकारी दी कि इस वक्त सिविल कोर्ट के भीतर सुरक्षा बढ़ा दी गई है और ऐसे में जब विपिन कुमार ने सुरक्षा को तोड़ने की कोशिश की तो ये पकड़ा गया। इसे गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने बेगूसराय टाउन थाना के साथ साथ आसपास के सभी थानों में पूछताछ की, लेकिन इस शख्स से संबंधित कोई भी जानकारी नहीं मिली। इस शख्स का किसी भी थाने से कोई संबंध नहीं था। ये पूरी तरीके से फर्जी पाया गया है। पुलिस फिलहाल इस शख्स से पूछताछ कर रही है और इस मामले में और भी कई बड़े खुलासे हुए हैं। लगातार पुलिस इस मामले की तफ्तीश कर रही है। आपको एक बार फिर से बता दें कि ये शख्स जिसका नाम विपिन कुमार बताया जा रहा है, वो सिविल कोर्ट में गया था अपने भाई से मिलने, जो कि इस वक्त पॉस्को एक्ट के तहत जेल में बंद है। इसी दौरान उसने कोर्ट के भीतर सुरक्षा गाइडलाइंस को तोड़ने की कोशिश की, जिसके बाद पुलिस ने आपत्ति जताई तो ये उल्टा पुलिस पर ही धौंस जताने लगा, उन पर दबाव बनाने लगा, जिसके बाद पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया और उसके बाद जो पूछताछ हुई उसमें ये खुलासा हुआ कि ये पूरी तरीके से फर्जी था, ये बेगूसराय टाउन थाना का दरोगा नहीं है। खबरें ऐसी और भी हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।